हमारा POCO X6 Pro, जिसके लिए बैक टू बैक भाई बहुत सारे अपडेट आ रहे हैं और ये देखें मुझे रियली में काफ़ी अच्छा लग रहा है। और रिसेंटली आया था इसका हाइपर इसका लेटेस्ट अपडेट 1.0.6 और उसका कंप्लीट रिव्यू किया नहीं कि 20 एमबी का एक नया अपडेट देखने को मिला जो कि 1.0.7 है और दोनों के चेंज लोग सेम है। और यहाँ पे पावर कंजप्शन पे कंट्रोल करा गया है क्योंकि बहुत सारे लोग शिकायत कर रहे थे कि इसका पावर काफ़ी ज़्यादा कंज्यूम हो रहा है, ड्रेन जल्दी हो जा रहा है, हीट कर रहा है। तो आज की इस वीडियो में इसका FULL REVIEW होने वाला है और मैं आपको बताऊँ कि heating कैसा रहा, पावर कंजप्शन कैसा है, बैकअप में कितना इंप्रूवमेंट आया है और चार्जिंग टाइम वगैरह क्या है। तो सारी जानकारी मिलेगी क्योंकि ये फाइनल रिव्यू है और आपको ये आइडिया भी लग जाएगा इसे अपडेट करना है नहीं। तो इसलिए लास्ट तक वॉच करना और पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक करके हमें मोटिवेट करें ताकि ऐसी हर एक अपडेट का इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करता रहूँ। और चाहते हैं कि चैनल ग्रो और सपोर्ट आपको मिलता रहे तो शेयर जरूर कर देना। I know कि आपको ये अपडेट मिल चुका है, अगर नहीं मिला है तो आप कमेंट करना और जल्दी आपको मिल जाएगा, बट मुझे उम्मीद है कि मिल गया होगा। बाकी यहाँ पे जो सिस्टम स्टोरेज साइज है वो है हमारा 8.45 GB, जो कि पहले से मुझे हल्का सा लग रहा है कि रिड्यूस हुआ है, जो कि मुझे अच्छा लगा है। साथ साथ स्मूथनेस में कोई बदलाव नहीं आया है, सब कुछ सेम रहता है। न्यू फीचर्स की बात करें तो कुछ खास ऐसा एडवांटेज नहीं है, बट हाँ बैटरी के अंदर ये फीचर्स है जो कि लोग बोल रहे हैं कि नया है, बट मुझे लगता है पहले से है। जैसे कि यहाँ पे ऑप्टिमाइज चार्जिंग का एक ऑप्शन मिलता है, जहाँ से आप इसे अगर यूज करते हो और आप सिमिलर टाइप का पैटर्न फॉलो करते हो चार्जिंग का, तो आपको चार्जिंग को समझता है और उसी के हिसाब से आपके फ़ोन को चार्ज करता है, जिससे आपके फ़ोन की बैटरी अच्छी रहती है, लाइफ अच्छा रहता है, हेल्थ अच्छा रहता है। तो ये एक बेसिकली एआई पे डिपेंडेंट है, बट आप एक पैटर्न फॉलो करोगे तब हमेशा रैंडम कभी कुछ किया कभी कुछ किया परसेंटेज चार्जिंग, तो ऐसे में ये काम नहीं करेगा। तो ऐसे में आपका ये रेगुलर चार्जिंग ही काम करेगा। तो आप अपने यूज के हिसाब से, पैटर्न के हिसाब से इसे चेंज कर सकते हो। बाकी कितना चार्ज किया है वो यहाँ पे इंडिकेट करेगा। बाकी टेम्परेचर कैसा है वो यहाँ पे कूल वार्म शो करेगा, जो कि एक टाइम पहले ये नंबर में हुआ करता था। बाकी यहाँ पे एडिशनल फीचर्स में आपको मिल जाता है स्पीड अप यानी बूस्ट चार्जिंग। और इससे रिलेटेड कुछ लोग ये भी पूछते हैं कि क्या अगर हम इसे ऑन करते हैं तो इससे हमारे बैटरी हेल्थ पे फ़र्क पड़ता है या नहीं। तो देखो भाई, हर चीज़ फ़ोन के अंदर टेस्टिंग करके ही डाली जाती है, कोई ऐसे ही नहीं है कि असेंबल किया और बना दिया और बाद में भूल गए अरे ये तो डालना ही नहीं था, हमने गलत कर दिया डाल के, तो ऐसे में कैसे क्या होगा, ऐसा कुछ नहीं होता। तो आप अगर चाहो, आपको लगता है कि हाँ 2 4 5 या 10 मिनट एक्स्ट्रा जल्दी चार्ज करके फ़ोन को आप कुछ बड़ा तीर मार लोगे तो इसे ऑन कर लेना, क्योंकि इसे ऑन करने के बाद मुश्किल से मुश्किल 5 से 10 मिनट का ही फ़र्क आपको पड़ेगा चार्जिंग टाइम में। 10 मिनट मैंने ज़्यादा ही बोल दिया, 5 मिनट 4 मिनट इतना ही। तो आप इसे चाहो तो ऑन रख सकते हो या फिर ऑफ रख सकते हो, मर्जी आपकी है। और इसे बैटरी हेल्थ पे उतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता, मान point zero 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 one percent ही समझ लो, इससे ज़्यादा नहीं, ठीक है। तो आप इसे ऑन रखो या ऑफ रखो, मर्जी आपकी है। बाकी अभी तक यहाँ पे इन्होंने स्क्रीन ऑन टाइम का फीचर्स ऐड नहीं करा है। बाकी ओवरऑल चीज़ें सही काम करे और मुझे कोई दिक्कत नहीं आया। और डायरेक्ट हम स्विच करते हैं इसके जो रिजल्ट के ऊपर। थोड़ी बहुत मैंने कैमरा टेस्टिंग करी थी और कैमरा भी हमारा जो अच्छे से काम कर रहा है। मैंने वीडियो रिकॉर्डिंग भी किया तो वीडियो रिकॉर्डिंग भी सेम वैसा ही है, इसमें कोई खास मुझे डिफरेंट तो देखने को मिला नहीं। और कैमरे की क्वालिटी भी मुझे यहाँ पर सही लगी है, तो ऑल गुड मैं कहूँगा, और कैमरे के हर एक लेंसेज वर्किंग है। तो जो एक डर बन गया था कुछ टाइम पहले कि भाई कैमरा डेड हो जाए ऐसा वैसा, तो ऐसा कुछ यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलता, तो टेंशन मत लेना इससे रिलेटेड। बाकी रही बात बाकी अदर चीज़ों की, तो यहाँ पे मैंने ऑफ कंडीशन में इसे चार्जिंग पे डाला था और ऑफ कंडीशन का चार्जिंग मुझे रियल में काफ़ी सुपर डुपर लगा है, जहाँ पे मैंने बूस्ट चार्जिंग मोड भी ऑन नहीं कर रखा था। बट लास्ट का जो ये फोर्टी एट मिनट देख रहे हो ना, ये एक्यूरेट नहीं है क्योंकि मैं यहाँ पे थोड़ा सा कुछ काम में लग गया तो दिमाग से निकल गया कि मैंने चार्जिंग टेस्ट पे डाल रखा है। बट हाँ, यहाँ पे जो आपको दिखाई दे रहा है थर्टी फोर मिनट का पहला, तो इसमें मेरा फ़ोन 90% चार्ज हो गया था। और ये देख मुझे अच्छा लगा कि ओनली ऑन 34 मिनट के अंदर हमारा फ़ोन है जो 90 टच कर जाता है 0 से 100, लेकिन हाँ ऑफ कंडीशन में, ना कि ऑन कंडीशन में। तो ये स्पीड मुझे यहाँ पे एक्चुअली में काफ़ी अच्छा लगा। और जब मैं भूल गया था, अचानक ध्यान पड़ा तो देखा कि फ़ोन चार्ज हो चुका है पूरा 100% और टाइमिंग यहाँ पे 48 और कंटिन्यू रन कर रहा है, तो मैंने यहाँ पे रोक दिया। इसलिए फाइनल तो मैं टाइमिंग नहीं बता सकता, लेकिन हाँ नाइन्टी परसेंट थर्टी फोर में गया, ये चीज़ रियल में काफ़ी मुझे अच्छा लगा है। और वहीं पे बैटरी ड्रॉप की बात करते हैं तो यहाँ पे आप देखो 23 के बाद मॉर्निंग में आता है 23, जहाँ पे 0% का बैटरी ड्रॉप हुआ है जो कि 10 आवर्स 14 मिनट का है। और जैसा कि चेंज लोगों में लिखा गया है पावर कंजप्शन ठीक किया गया है, तो ये एक्चुअली में यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अनदर डे की बात करें तो ये है 98 और जब मैं मॉर्निंग में चेक करता हूँ तो ये आता है हमारा 95। तो यहाँ पे इस वक्त 3% का बैटरी ड्रॉप हुआ है जो कि जो कि नाइन आवर्स ट्वेंटी सिक्स मिनट का है। तो पहले में जीरो था, दूसरे में यहाँ पे थोड़ा सा ड्रेन हुआ। फिर से यहाँ पे 23 के बाद मॉर्निंग में आता है 23 और यहाँ पे फिर से वही जीरो परसेंट का बैटरी ड्रॉप है, जो कह रहे हैं मैंने फिर से वही रिपीट कर दिया। दूसरे डे का देखते हैं तो हमारा 60 और जब मॉर्निंग में चेक करते हैं तो आ जाता है यहाँ पे 57, जहाँ पे 3% का बैटरी ड्रॉप है, वही साढ़े नौ घंटे का टाइमिंग है। अनदर डे का 100 के बाद मॉर्निंग में आता है 97 और यहाँ पे 10 आवर्स का है और 3% का, यानी बेसिक है 3% यहाँ पे बैटरी ड्रॉप देखने को मिल रहा है, इससे ज़्यादा नहीं। तो ये मैं कहूँगा कि यहाँ पे अच्छा है, कोई बुरा नहीं है। फिर से आप देखो 95 के बाद यहाँ पे 92 आया है और इस बार फिर से 3%, यानी बेसिक 3% का ड्रॉप हो रहा है, इससे ज़्यादा नहीं है। तो ये अच्छा है, बुरा नहीं है। वहीं पर अगर परफॉर्मेंस रिजल्ट की बात करते हैं तो परफॉर्मेंस रिजल्ट भी हमें अच्छा देखने को मिला है, जो कि 18 मिनट का रन टाइम है, जहां पे तीन लाख उनसठ हज़ार मैक्स और मिनिमम यहाँ पे तीन लाख दस हज़ार है, जहां पे 89 का परसेंटेज है और यहाँ पे ज़्यादा फ़ोन हीट नहीं हुआ था। वहीं पे आपको है जो गीकबेंच इस बार काफ़ी बेटर और सही देखने को मिलता है, तो ये भी मैं कहूँगा कि अच्छा है, कोई बुरा नहीं है। साथ साथ अनटू स्कोर सिमिलर आया था, पहले अपडेट में मेरा सेम था, दूसरे पे भी और तीसरे पे भी। तो यहाँ पे मुझे अनटू स्कोर एवरी टाइम सही देखने को मिला है, बट कुछ लोगों का कहना है कि ये थोड़ा सा बेटर हुआ है पहले के कंपेरिजन में, बट मुझे ऐसा कुछ नोटिस नहीं हुआ मेरे टेस्टिंग के हिसाब से। वहीं पे बैटरी ड्रॉप की बात करें तो यहाँ पे देखो टेस्टिंग पे 6% गया था और अपडेट से पहले जब मैंने इसे चेक किया था तो उस समय मेरा जो बैटरी ड्रॉप गया था वो है 8%। तो यहाँ पे पावर जो कंजप्शन है ना, इसमें थोड़ा सा इंप्रूवमेंट आपको दिखाई दे रहा है कि बैटरी थोड़ा सा कम ड्रेन कर रहा है पहले के कंपेरिजन में, और ये चीज़ मुझे यहाँ पे काफ़ी सही लगा। बाकी मैंने यहाँ पे स्क्रीन ऑन टाइमिंग भी है जो काउंट किया था कि क्या हमें बैकअप देखने को मिलता है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि 3% बैटरी बचा हुआ है और यहाँ पे तीन घंटा पैंतीस मिनट यानी साढ़े तीन घंटे का आसपास का स्क्रीन ऑन टाइम मिला है। और ये मैं कहूँगा काफ़ी हद तक पहले जैसा ही है, थोड़ा सा 19-20 का ही फ़र्क पड़ा है, यानी थोड़ा सा बेटर हुआ है बैटरी के मामले में, जबकि उतना ज़्यादा यहाँ पे कोई बिग डिफरेंट नहीं आया। तो जैसा कि यहाँ पे पोको क्लेम कर रहा है पावर कंजप्शन वगैरह चेंज के हिसाब से, उतना ज़्यादा बिग इंप्रूवमेंट तो नहीं आया है बैटरी के मामले में, लेकिन हाँ स्टिल थोड़ा सा बेटर हो चुका है। रही बात गेमिंग एक्सपीरियंस, तो गेमिंग एक्सपीरियंस भी सिमिलर ही हमें देखने को मिल रहा है, इसमें कोई खास डिफरेंट मुझे देखने को मिला नहीं है गेमिंग के मामले में, तो वो भी चीज़ें यहाँ पे मुझे सिमिलर ही देखने को मिला है। यहाँ पे मैं बस यही कहना चाहूँगा कि अपडेट आता है तो आप कर लो, कोई बुरा अपडेट नहीं है, थोड़े बहुत इंप्रूवमेंट किए गए हैं और इसे बैक टू बैक अपडेट दिए जा रहे हैं। तो उम्मीद है आने वाले टाइम में और भी ज़्यादा स्टेबल और इम्प्रूव होने वाला है अपने बैटरी परफॉर्मेंस और गेमिंग के मामले में। और हर एक यूजर्स के लिए सम टाइम थोड़े अलग अलग ग्लिचेज देखने को मिलते हैं। तो आपने अपडेट कर रखा है और आपको कुछ एक्स्ट्रा प्रॉब्लम देखने को मिला है तो कमेंट जरूर करना ताकि बाकी यूजर्स को भी पता चले और मुझे भी पता चले। बट आपका सब कुछ ऑल ओके है तो उसके बारे में बता देना ताकि बाकी अदर लोगों को भी संतोष रहे या फिर समझ में आए कि भाई हाँ ये चीज़ें सॉल्व हुई है, या फिर पर्सनली किसी एक के साथ इशू है और बाकी के साथ इशू नहीं है, इसका भी आइडिया लग जाता है। तो ये शेयर करना मत भूलें। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, कुछ नए अपडेट आते हैं उसके साथ या फिर कुछ और चीज़ों के साथ। उसके लिए प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कर लेना अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। Thanks for watching, bye.